आज है संडे और संडे CommentBox में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। गाइज, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे delivery room की कुछ गुप्त बातें, कुछ सीक्रेट बातें जो हमारे शरीर के साथ होता है जब हमारी Delivery होने वाली होती है, अ, किस तरह से सारी चीज़ें होती है और आपको उस टाइम क्या रिएक्ट करना है। क्योंकि ये वीडियो मैंने स्पेशली महिलाओं के लिए बनाया है जिनकी, अ, प्रेगनेंसी का समय जो है वो Delivery का नज़दीक आ रहा है, प्रेगनेंसी का सेवन, एट और नाइन मंथ चल रहा है। तो ओवरऑल वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और नॉलेज वाला है। अगर आप ये वीडियो देखती हैं तो बहुत सारी चीज़ें, अगर कहने का मतलब आपको ऑलरेडी पता रहेगा कि delivery room me kya kya hota hai, तो आप घबराएंगी नहीं, डरेंगी नहीं और अपने, अ, कह सकते हैं कॉन्फिडेंस को लूज़ नहीं होगा आपका, जिससे आपकी नॉर्मल Delivery की चांसेस बढ़ जाएगी। वहीं अगर आप डरती हैं, घबराती हैं तो बहुत ज़्यादा चांसेस होती है आपका सी सेक्शन कर देते हैं डॉक्टर। तो उन सारे टॉपिक के ऊपर चर्चा करेंगे और अपने हिम्मत को बनाए रखना है, इस बारे में भी मैं बात, बात, बात करूंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइज, मैं हूं श्वेता और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Primemom चैनल में। पहली बार अगर आए हैं चैनल पर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं, चर्चा करते हैं delivery room के ऊपर। हमें कब जाना होता है delivery room में? देखिए, delivery room में पहली बात की नाइन मंथ आपका स्टार्ट होने के बाद कभी भी आप जा सकती हैं। ये समय कौन सा आएगा वो आप खुद भी नहीं जानती हैं। मेरी Delivery समय भी मैं नहीं जानती थी कि मेरी Delivery कब होगी, क्योंकि नाइन मंथ स्टार्ट होने के बाद कभी भी किसी भी वीक में हो जाएगी। बच्चा बिल्कुल हेल्दी होगा तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। थर्टी सिक्स वीक के बाद आप हॉस्पिटल बैग पैक करके रखिए और कभी भी निकल लीजिए जब से आपको लेबर पेन आना स्टार्ट होता है। देखिए, जब भी लेबर पेन आता है और वो जो दर्द होता है वो रुक रुक के रिपीट आने लगता है, वो ट्रू लेबर पेन होता है। यानी कि, अ, जिन, जिनकी फर्स्ट टाइम Delivery होने वाली है उनको एक बता दूं बात कि लेबर पेन जो होता है वो कमर के निचले हिस्से से या पेट के निचले हिस्से से आता है। तो जब ये आने लगे तो आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। साथ ही साथ अगर आपका वाटर बैग लीक हो जाता है, वाटर बैग से पानी बाहर आने लगता है, आपको पता भी नहीं है क्यों आ रहा है, क्या है। कई बार महिलाएं जो होती हैं वो कंफ्यूज हो जाती हैं, उनको ऐसा लगता है कि उन्होंने सूसू कर दिया, इस तरह की चीज़ें लगने लगती है, जबकि ऐसा कुछ नहीं होता है। जो फ्लूइड बाहर आता है वो आपका एमनियोटिक फ्लूइड होता है और जब एक बार एमनियोटिक फ्लूइड बाहर आ जाता है तो उसके बाद बच्चा, कह सकते हैं मेडिकल के टर्म में 48 आवर्स जो टाइमिंग लिखा है, 48 आवर्स ही बच्चा सेफ हो पाता है। लेकिन, आ, हम लोग क्या करते हैं, 24 आवर के अंदर डिसीजन लेकर बच्चे की Delivery करवा देते हैं। अगर लेबर पेन आता है तो नॉर्मल Delivery करवाते हैं, नहीं आता है तो लेबर पेन को इंड्यूस करवाते हैं, इंड्यूस करवाने के बाद Delivery करवाते हैं। तो यहाँ ये सिचुएशन ऐसे संभाली जाती है। अब ये बात है कि जब आप हॉस्पिटल जाती हैं उसके बाद कभी भी आपका जो डॉक्टर्स होते हैं वो अपने फिंगर्स में ग्लव्स पहन के वो निचले हिस्से में जहाँ से आप यूरिन पास करती हैं वहाँ फिंगर को लगाकर बार-बार चेक करेंगे। आपको थोड़ा अजीब सा लगेगा कि ऐसा आपके शरीर के साथ किया जा रहा है। तो वो तो अभी छोटी सी बात है, अभी आगे जब Delivery होती है तो और भी क्या-क्या चीज़ें होती है। तो इस तरह का चेकअप होगा। जब लगेगा कि हाँ जो सर्विक्स है आपका चार पाँच सेंटीमीटर ओपन होता है, तो अब आपको delivery room के अंदर ले जाते हैं और वहाँ पे तैयारी की जाती है, आपको ड्रिप चढ़ाया जाता है, आपका लेबर पेन नज़दीक आने लगता है। उस समय आपको ज़रूरत होती है बच्चे को पुश करने की। अब बच्चे को कैसे पुश करना है, क्योंकि देखिए Delivery जो है वो मैं मेरी प्रेगनेंसी में मैं ऐसा जानती थी कि Delivery अपने आप हो जाती है, लेकिन अपने आप नहीं होती है। उसमें बच्चे, बच्चा जो आपके पेट में जो फंसा रहता है उसे पुश करके बाहर निकालना पड़ता है। अब ये कौन निकालता है? ये बच्चे की माँ ही निकालती है। डॉक्टर्स थोड़ा सा सपोर्ट करते हैं निकालने में, लेकिन आपको पूरी एनर्जी आपको खुद ही लगानी है। डॉक्टर आपको गाइड करते हैं, आपको उस समय डॉक्टर की पूरी बातों को सुननी होती है, आपको पुश करना होता है। अब यह है कि हमें पुश कैसे करना है, मैं यहाँ पे बताना चाहूँगी। पुश जब भी, एक तो आपको नाक से सांस लेना है और मुंह से सांस को बाहर निकालना है। नाक से सांस लेना है, मुंह से सांस को बाहर निकाल, जैसे ऐसे इस तरीके से मुंह से आप सांस को बाहर निकालिए और कभी भी सांस को मुंह से मत लीजिए, ऐसे ये सिचुएशन मत कीजिए, बिल्कुल रॉन्ग है। अगर आप ऐसा करती हैं ना, ऐसा ये चीज़ें करने का मतलब है कि बच्चा जो है पेट में ऊपर चढ़ने लगता है। लेकिन हमें क्या करना है, हमें बच्चे को निकालना है तो नाक से सांस लेना है, मुंह से सांस बाहर निकालना है। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं जो डॉक्टर्स इजीली हैंडल करते हैं, आपको बताने, बताते हैं, आपको घबराने की और डरने की ज़रूरत नहीं है। I think guys यहाँ मैंने आपके सारे डाउट को क्लियर कर दिया। और जाने से पहले एक दर्द की बात कर लिया जाए तो दर्द जो है नॉर्मल Delivery का किसी महिला में कम होता है, किसी महिला में ज़्यादा होता है। और चीरा, चीरा किसी महिला को लगाया जाता है, किसी महिला को नहीं लगाया जाता है। मैं मेरी बात करूँ तो मैंने डॉक्टर से चीरा लगवाया था, क्योंकि चीरा लगवाने पे जो Delivery है वो इजीली हो जाती है और बच्चा सेफ्टी से बाहर बहुत जल्द निकल जाता है कम दर्द के अंदर, अगर आप चीरा लगवाती हैं तो। I think guys यहाँ मैंने आपके डाउट को क्लियर किया। अब भी कुछ पूछना है, कुछ रह गया है तो मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching, तब तक के लिए बाय बाय, ठीक है।